डोमनी का अर्थ लिखा हुआ है डोम जाति की स्त्री, डोम की पत्नी, नीच जाति की स्त्री को गा, जो गाने बजाने या वैश्यावृत्ति का काम करती है।
चमार का लिखा गया है कि नीच जाति, नीच जाति क्या होता है, ऊंच जाति क्या होता है। आप कहते हैं कि देश में समानता लाइए और फिर आप नीच जाति ऊंच जाति की बात कर रहे हैं।
हम्म,
नहीं मानेगा तो बता तो रहे हम लोग सरकार की ईंट ईंट पटना से लेकर दिल्ली तक हम लोग सरकार की नींव को हिला के रख देंगे, चाहे इसके लिए सड़क से लेकर सदन तक संघर्ष करना पड़े, कोर्ट में जाना पड़े। जीतन मांझी को अगर मौका मिलता है तो अपने बेटा को मंत्री बनाते हैं।
हाँ,
पासवान जी स्वर्गीय हो गए, उनको मौका मिला तो अपने बेटा को बनाए, भाई को बनाए, भतीजा को बनाए। अरे आरक्षण अगर आपको मिलता है, आरक्षित सीट मिलता है, तो जाके पटना हनुमान मंदिर के सामने से किसी बूट पॉलिश करने वाले को लाके और बनाइए एमपी और विधायक और कहिए कि देखिए ये असली आरक्षण का हकदार है, हम अपने अपने कोटे से इसको एमपी विधायक बनाया।
बना रहे हैं,
मौका मिला तो अपने बेटा को बना लिए, मौका मिला तो अपने दामाद को बना लिए। ये क्या है? तो जा, जाति की राजनीति करते हैं। अब बताइए, डोम के बारे में लिखा है अस्पृश्य जाति। भारत के संविधान में यह वर्णन है कि लिंग और जाति के आधार पर किसी से भी कोई भेदभाव नहीं होना चाहिए।
कोई भेदभाव नहीं होना चाहिए। हम्म,
तो फिर आप अपने एक भारत सरकार के मानव संसाधन विकास मंत्रालय का जो एक सरकारी किताब है, जो वैश्विक स्तर पर लोग देखते हैं, ऑनलाइन किताब है, विश्व के सारे लोग देखते हैं, उसमें आप एक डोम जाति को लिख रहे हैं कि अस्पर्शीय जाति। अस्पर्शीय का मतलब क्या हुआ? अस्पर्शीय मतलब उसकी उससे छुआछूत करना है, उसको छूना नहीं है। नीच जाति, नीच जाति जाति क्या होता है? भारत का एक जाति है। तो हम मंत्रालय में ही ढूंढे स्टाफ की एक डोमिन मिल गई।
हाँ। अच्छा, मंत्रालय में ही।
हाँ, मंत्रालय में ही उनको हम जब लेके गए, हाँ तब हाँ तो डायरेक्टर साहब अपना ऑफिस मूवमेंट में थे, वो जब हमको उनके साथ थे, वो बोली तो वो बोल रहे हैं क्या आप तुम सरकार में नौकरी करती हो, सरकार के विरुद्ध आवाज उठाती हो, तुमको हम सस्पेंड करवा देंगे।
हाँ, उनको लेके चले गए डायरेक्टर के पास। हाँ, हाँ।
राम मांझी जी का है, मायावती का है, रामविलास जी का था, पशुपति पारस जी का है, चिराग पासवान का है, जनक चमार का है, अशोक चौधरी का है। अपने समाज को लिए उठने ही देना नहीं चाहते हैं।
बेतिया के एक सज्जन ने हमको परसों फोन किया, कहा कि हम संजय मिश्रा बोल रहे हैं और हमको कुछ आपत्ति है। हमने कहा क्या आपत्ति है? तो भाई साहब ने बताया कि भारत सरकार के मानव संसाधन मंत्रालय के द्वारा एक हिंदी कोश नाम की पुस्तक निकलती है, डिक्शनरी टाइप का होता है, शब्दों का मतलब लिखा होता है और उसमें कुछ शब्दों का विवरण इस प्रकार से किया गया है जो बहुत बेकार है। हमने पूछा कौन सा शब्द, तो भाई साहब हमको लेकर आए हैं, पेज नंबर भी लिख कर आए हैं और वो शब्द है डोम, डोमनी और इसके बाद एक और शब्द है वो है चमार। डोम शब्द का अर्थ लिखा हुआ है पुल्लिंग, एक अस्पृश्य नीची जाति जो शमशान में दाह कार्य संपन्न कराती है। डोमनी का अर्थ लिखा हुआ है डोम जाति की स्त्री, डोम की पत्नी, नीच जाति की स्त्री को गा, जो गाने बजाने या वैश्यावृत्ति का काम करती है।
अब इसी पर इनको दिक्कत है, दिक्कत होना भी चाहिए। भाई साहब प्रधानमंत्री को पत्र लिख कर लाए हैं, यहाँ पर मेरे सामने रखा हुआ, ये भेजेंगे। पत्र में ये विवरण लिखा हुआ है कि आपके मंत्रालय के द्वारा भारत सरकार में जो अंतर्गत आता है उस पुस्तक में ऐसा ऐसा लिखा हुआ है, हमको इससे आपत्ति और इसमें बदलाव होना चाहिए। संजय मिश्रा जी मेरे साथ बैठे हुए हैं। भूमिहार ब्राह्मण एकता मंच जो बेतिया से चलता है वो इसको चलाते हैं। तो कब देखिए क्या दिक्कत हो गया?
इसको हम देखें 2020 में, सबसे पहले तो आपके दर्शकों को नमस्कार है। इसको हम देखें 2020 में तो इसमें सुधार कराने के लिए हम इनके डायरेक्टर को एक रिटर्न पत्र दिए, तो वो बोल रहे हैं कि आप भूमिहार दिल्ली में मंत्रालय में, तो हम हमको वो अपना परिचय दिए, बताए, लेटर, लेटर दिए, तो लेटर में देखे तो बोल रहे हैं कि आप तो भूमिहार ब्राह्मण समाज से आते हैं, आपको डोम जाति से क्या मतलब है।
हम्म। कहाँ बैठे डायरेक्टर साहब? दिल्ली। ठीक है, हाँ।
हम बोले भाई देखिए, हम लोग का समाज, हम लोग के पूर्वज सभी जातों को संरक्षण देते आए हैं, सभी जातों का अपने हिसाब से देखभाल करते आए हैं, तो हमें तो दिक्कत है, हम भारत के नागरिक हैं और हमारे समाज में डोम जाति का भी एक अपना स्तर है, अपना उसका एक अस्तित्व है, जो हर हिंदू के लगभग सभी संस्कारों में, यहाँ तक कि अंतिम संस्कार तक उसका जरूरत पड़ता है।
अच्छा,
तो आप इसके बारे में इतना गलत क्यों लिखे हैं? अब बताइए, डोम के बारे में लिखा है अस्पर्शीय जाति। भारत के संविधान में यह वर्णन है कि लिंग और जाति के आधार पर किसी से भी कोई भेदभाव नहीं होना चाहिए।
कोई भेदभाव नहीं होना चाहिए। हम्म।
तो फिर आप अपने एक भारत सरकार के मानव संसाधन विकास मंत्रालय का जो एक सरकारी किताब है, जो वैश्विक स्तर पर लोग देखते हैं, ऑनलाइन किताब है, विश्व के सारे लोग देखते हैं, उसमें आप एक डोम जाति को लिख रहे हैं कि अस्पर्शीय जाति। अस्पर्शीय का मतलब क्या हुआ? अस्पर्शीय मतलब उसकी, उससे छुआछूत करना है, उसको छूना नहीं है। नीच जाति, नीच जाति, जाति क्या होता है? भारत का एक जाति है, भारत में रहने वाला एक आम नागरिक का एक जाति है, डोम जाति है, जिसको आप लिखे हैं, मान लीजिए शमशान में कार्य करता है, ये ठीक है। लेकिन ये नीच जाति, अस्पर्शी जाति, उससे भी तो बुरा हाल डोमिनी का लिखा हुआ है। डोमिनी का लिखा हुआ है कि डोम की पत्नी, नाचने गाने वाली और वेश्यावृत्ति करके अपनी जीविकोपार्जन करने वाली।
हम्म। हम्म। वेश्यावृत्ति का।
आप बताइए कि आप कितने डोम को देखे हैं जो वेश्यावृत्ति करती है और गाना बजाना का काम करती है? ऐसे ये तो एक क्या बोलिए, महिला सम्मान का के साथ भारत सरकार के द्वारा खिलवाड़ किया जा रहा है, और इसमें भारत सरकार के द्वारा खिलवाड़ खिलवाड़ किया जा रहा है। तो इसमें भारत सरकार के पूरे संपूर्ण भारतवर्ष में जितने सहयोगी पार्टी मिलकर गठबंधन में सरकार चला रहे हैं, सबकी मौन समर्थन है।
उसके बाद क्या हुआ जब आप डायरेक्टर साहब को पत्र लिखे तो वो बोले कि आप भूमिहार है तो छोड़ दीजिए, फिर आगे क्या हुआ?
हाँ, तो हम मंत्रालय में ही ढूंढे एक स्टाफ की, एक डोमिन मिल गई।
हाँ। अच्छा, मंत्रालय में ही।
हाँ, मंत्रालय में ही।
हाँ।
उनको हम जब लेके गए, हाँ, तब हाँ, तो डायरेक्टर साहब अपना ऑफिस मूवमेंट में थे, वो जब हमको वो, उनके साथ थे, वो बोली, तो वो बोल रहे हैं क्या आप तुम सरकार में नौकरी करती हो, सरकार के विरुद्ध आवाज उठाती हो, तुमको हम सस्पेंड करवा देंगे।
उनको लेके चले गए डायरेक्टर के पास। हाँ। हाँ, हाँ। डायरेक्टर साहब उसको डरा डरा
हाँ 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 एकदम बिल्कुल।
हाँ।
तो हम जब इसलिए ले गए कि वो बोले कि आपको इससे क्या मतलब है, तो हम डोम जाति को ही ले लिए।
हाँ। हाँ।
उसके बाद हम वही प्रतिज्ञा किए कि हम हर हाल में सुधार करवा के रहेंगे।
हाँ।
बीच में थोड़ा लॉकडाउन हुआ, कोरस्पॉन्डेंस भी किए, पुनः प्रधानमंत्री जी को हम पत्र लिख रहे हैं इसके संबंध में, मानव संसाधन विकास मंत्री को भी पत्र दे रहे हैं और इसकी कॉपी डायरेक्टर साहब को भी दे रहे हैं।
हाँ। हाँ।
अगर सुधार नहीं हुआ तो इसके लिए हम लोग सरकार की ईंट से ईंट बजा देंगे, हम छोड़ने वाले नहीं हैं।
हाँ। सरकार जो है एग्जिस्टिंग सरकार है, वो कहती है कि सब जाति एक है, छुआछूत खत्म करो, जाति पाति खत्म करो, तो क्या है फिर?
तो ये ये तो ये तो ये तो मैंने वैश्विक स्तर पर अपने भारतीय नागरिक को भयंकर रूप से अपमान करने का मामला है।
हाँ।
इस पर उनके समाज के, उनके जाति के बहुत सारे राजनीति करने वाले हैं लोग, ये एस सी एस टी पर बहुत लोग राजनीति कर रहे हैं, लेकिन किसी का मुंह नहीं खुला।
हाँ। हाँ।
लगभग सभी लोग समर्थन में है। जीतन मांझी जी इसी समाज से आते हैं, मतलब एस सी एस टी कास्ट से आते हैं।
हाँ, बहुत लोग हैं, हाँ।
आपको चिराग पासवान जी हैं, इसी समाज से आते हैं।
हाँ। हाँ, मन
पशुपति पार, पारस जी हैं, इसी समाज से आते हैं।
हाँ। मंत्री जनक चमार है गोपालगंज वाले।
जनक चमार हैं। आप अब इंडिया लेवल पर आइए, मायावती हैं, बहुत सारे लोग हैं, प्रधान राष्ट्रपति हैं हमारे, राष्ट्रपति महोदय हैं।
हम्म। हम्म।
तो तो खुला खुला एक वैश्विक स्तर पर अपने समाज को एक साजिश के तहत समाज के एक समाज के एक जाति को टारगेट करके अपमानित करना हुआ।
हम्म। हम्म।
इसमें ये जो बुक छपता है, इसमें विशेषज्ञ कमेटी होती है।
हम्म।
जो डायरेक्टर साहब हमको बताए कि हमारे विशेषज्ञ कमेटी पैसा लेकर आती है और पैसा लेकर इतना बड़ा कुकृत्य किया भारत सरकार के साथ और भारत सरकार के मंत्रालय के कर्मियों ने मिली भगत करके और एक समाज के बहुत ही जरूरतमंद जाति को इतना भयंकर रूप से अपमान किया गया।
हम्म। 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 हम्म।
चमार का लिखा गया है कि नीच जाति, नीच जाति क्या होता है, ऊंच जाति क्या होता है। आप कहते हैं कि देश में समानता लाइए और फिर आप नीच जाति ऊंच जाति की बात कर रहे हैं।
हम्म।
डायरेक्टर साहब भी बोले कि आप वही बात बोले कि आप भूमिहार ब्राह्मण एकता मंच चलाते हैं तो आप क्यों डोम के चक्कर में हैं?
इस पे एक सवाल है संजय जी, बहुत लोग कहता है कि ब्राह्मण भूमिहार एकता मंच वाला जो है ये लोग फॉरवर्ड का राजनीति करता है, लेकिन आप तो एकदम सब सबके
तो नहीं नहीं नहीं, हमें समाज के सभी वर्गों से मतलब है। अभी इसका हम ऑपरेशन कर रहे हैं, आपको हम बता दिए, आप बोले कि नहीं आप हमको दीजिए प्रमाण, तो हम दे दिए।
हाँ।
इसमें बहुत सारी त्रुटियां हैं और हमारा समझिए कि ये मंत्रालय का बहुत बड़ा, भारत सरकार का बहुत बड़ा कुकृत्य है, उजागर हुआ है।
हम्म, हम्म,
हम तो डायरेक्टर साहब को भी बोले कि हम अपने समाज के लिए, जब प्रधानमंत्री जी अपने समाज की बात उठा सकते हैं, वो खुले मन से बोल सकते हैं कि हम अच्छी पिछड़ा समाज से आते हैं, बिहार प्रदेश अध्यक्ष हैं ये बोल सकते हैं, हर आदमी बोल सकता है, लालू यादव जी बोल सकते हैं कि हम लोग यदुवंशी समाज से आते हैं, यदुवंशियों की पार्टी है, खुले मन से बोल चुके हैं।
हम्म, हम्म, हाँ,
तो हम तो अपने समाज के दबे कुचले लोगों के लिए कर रहे हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि हम और समाजों से बैर करते हैं और और समाजों की उपेक्षा करते हैं।
हाँ,
हम लोग समाज में सब साधना लाना चाहते हैं, सबका साथ सबका विकास होना चाहिए।
हाँ, हाँ।
तब है कि हमारे समाज की भी उपेक्षा नहीं होना चाहिए। हमारे समाज की उपेक्षा होगी, दबाया जाएगा तो हम अपने समाज के लिए भी आवाज उठाएंगे।
अब आए क्या होगा, मानिए भेज दीजिएगा, नहीं मानेगा सब तब
नहीं मानेगा तो बता तो रहे हम लोग सरकार की ईंट ईंट पटना से लेकर दिल्ली तक हम लोग सरकार की नींव को हिला के रख देंगे। चाहे इसके लिए सड़क से लेकर सदन तक संघर्ष करना पड़े, कोर्ट में जाना पड़े,
अरे ऐसा क्या नहीं करता है कि चिराग पासवान को, जनक चमार को, जीतन राम मांझी को एक एक कॉपी भेजिए।
हम सब लोगों से मिलने का समय लेना चाहे ना, बहुत लोग का मोबाइल बंद मिलता है, बहुत लोग का रिस्पॉन्स नहीं मिलता है।
हाँ, नहीं मिला। हाँ।
हम तो बेतिया से आते हैं, हम तो भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष से भी हम चाहे कि ये सुधार हो जाए,
हाँ, कोई नहीं सुना।
समय नहीं मिलता है ये लोगों के पास, तो हम क्या करें? हमको तो हम तो भाई समाज में ये सद्भावना लाना चाहते हैं, इसके लिए तो हमको जो लड़ाई लड़ना पड़ेगा लड़ेंगे।
चलिए, संजय जी थे। बाकी इनका दिक्कत ये है कि जो मानव संसाधन मंत्रालय है वो एक किताब छापती है, उस किताब में डोम का, डोमनी का और चमार का जो मतलब दिया हुआ है वो मतलब सरासर गलत शब्दों में लिखा गया है, नीच जाति का प्रयोग किया गया है। और संजय जी का कहना यह है कि अब ये ईंट से ईंट बजाएंगे, प्रधानमंत्री का पत्र लेकर आए हैं जो भेजेंगे और डायरेक्टर साहब को भी पत्र भेजेंगे। और मेरा सजेशन ये है कि जीतन राम मांझी लोग को भी भेज दिया जाएगा वो।
कॉपी भेज देंगे, वो कॉपी भेज देंगे।
हाँ, एक को भेजे तो कहीं हो सकता है कि क्या अंतरात्मा जाग जाओ।
अंतरात्मा ये लोग का थोड़ा जाएगा, ये लोग तो अपने जात के नाम पर राजनीति करके अपना रोटी सेक रहा है लोग।
हाँ।
बताइए ना, ये लोग मैं जीतन मांझी को अगर मौका मिलता है तो अपने बेटा को मंत्री बनाते हैं, पासवान जी स्वर्गीय हो गए, उनको मौका मिला तो अपने बेटा को बनाए, भाई को बनाए, भतीजा को बनाए।
हाँ।
अरे आरक्षण अगर आपको मिलता है, आरक्षित सीट मिलता है, तो जाके पटना हनुमान मंदिर के सामने से किसी बूट पॉलिश करने वाले को लाके और बनाइए एमपी और विधायक, और कहिए कि देखिए ये असली आरक्षण का हकदार है, हम अपने अपने कोटे से इसको एमपी विधायक बनाया।
बना रहे हैं।
मौका मिला तो अपने बेटा को बना लिए, मौका मिला तो अपने दामाद को बना लिए। ये क्या है? तो जा, जाति की राजनीति करते हैं। अगर ये अपने वैसे करेंगे, इनके समाज का भला कर लेंगे तो फिर इनको वोट, इनका कोई वैल्यू है? कोई कौन पार्टी पूछेगा ये लोग को? बस उसी पर दबा को दबाए रखना है। इसमें सबसे बड़ी, सबसे बड़ा साजिश इन्हीं के समाज के नेताओं का है। जीतन राम मांझी जी का है, मायावती का है, रामविलास जी का था, पशुपति पारस जी का है, चिराग पासवान का है, जनक चमार का है, अशोक चौधरी का है। अपने समाज को लिए उठने ही देना नहीं चाहते हैं।
चलिए, संजय जी थे। बाकी जो ये कह रहे हैं इस पर गौर करना चाहिए और आप इसको भेजिए, जब भेजिएगा तो जब इसका जवाब आएगा तो भी हम उसको कवर करेंगे।
एकदम एकदम भेजेंगे, एकदम एकदम लिखे हैं, हम इसमें लिखे हैं, हम इसमें लिखे हैं कि इसको सुधार कराया जाए, जो इसमें संबंधित मंत्रालय का या विशेषज्ञ कमेटी है उस पर कानूनी कार्रवाई किया जाए और कृत्य कार्रवाई से मुझे भी अवगत कराया जाए कि आपने क्या किया।
मेरा नाम prashant rai है। चलिए बिल्कुल, इस पर कोई अपडेट आएगा तो बताइएगा, हम कवर करेंगे। ठीक है जी, मेरा नाम prashant rai है, आप Janta Junction देख रहे थे।
एकदम एकदम।
संजय जी जो कह रहे हैं उस पर ध्यान देना चाहिए। बहुत बहुत धन्यवाद।